हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब channel LWD Job में। समग्र शिक्षा के तहत तो एक पदों पर वैकेंसी आई है। रिसोर्स पर्सन की वैकेंसी है जिसमें किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल रहने वाले हैं। फीस बिल्कुल नहीं लग रही है। चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन पूरा चेक करने वाले हैं, कैसे इसमें अप्लाई करना है, सिलेक्शन कैसे रहेगा, वो सारी चीज़ें। एज की तो कोई बात ही नहीं है क्योंकि एज लिमिट जो है काफ़ी रखी गई है। 18 से लेकर 62 बासठ ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट रहेगी 13 नवंबर 2024। तो 13 नवंबर 2024 तक जो है आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, name of post academic resource person for career counselling. इसमें जो है कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन जो है इसमें क्या मांग रहे हैं, तो ग्रेजुएशन के साथ में certificate of diploma in career counselling का है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है आपके पास काउंसलिंग का, ये भी नहीं है तो केवल मास्टर डिग्री अगर आपने साइकोलॉजी से किया है तो ऐसे कैंडिडेट को तो प्रेफरेंस ये देंगे ही, ठीक है। और भी यहाँ पर लिखा है कि preferred minimum of one year experience in providing career educational counselling to student at school, या किसी स्कूल में आपने इस पद पर जो है काम किया है करियर काउंसलिंग के तौर पर, तो आप लोगों को यहाँ पर प्राथमिकता देंगे। तो अगर मैं बात करूँ कि कहीं पर भी जो है आपके पास कोई अनुभव नहीं है, मास्टर डिग्री आपने साइकोलॉजी से किया है, तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा इन करियर काउंसलिंग वाले तो अप्लाई करेंगे ही। सैलरी जो है इसमें 25,000 पर मंथ रहने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है 147 है। समग्र शिक्षा के तहत जो है ये वैकेंसी जारी की गई है। इसमें जो है अगर आप अप्लाई करेंगे तो पहली बात तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है। सबसे पहले जो गाइड गाइडलाइंस दी हैं उन्हें आप पढ़ेंगे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा। Only eligible candidate will have to appear in test या इंटरव्यू, या तो टेस्ट लिया जाएगा या इंटरव्यू रहेगा। तो ये आप लोगों को जो है जो भी आप उसमें मेंशन करेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, तो उसके थ्रू आप लोगों को जानकारी मिलेगी। टेस्ट और इंटरव्यू का जो टाइम, डेट, ये सारी चीज़ें आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट चेक करते रहना है, उससे आप लोगों को जानकारी मिलेगी। तो बस इतना ही था इसमें। तो अब जो है अप्लाई कैसे करना है वो हम देख लेते हैं। वैकेंसी जो जारी की गई है तो ये vacancy government of Assam elementary education समग्र शिक्षा के तहत जारी की गई है। यहाँ पर लेटेस्ट में आप लोगों को दिखाई दे रहा है Tuesday October 29 2024 academic resource person की वैकेंसी है। तो बस इस पर जो है क्लिक कर लेंगे और आपके सामने जो है ये पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर डिटेल में क्लिक करना है। अप्लाई करने के लिए जस्ट इसके ऊपर ही click here to apply online, इस पर क्लिक कर लेंगे। नोटिफिकेशन पढ़ने के लिए आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है डिटेल्स पर। ठीक है, तो ये पूरी जानकारी रही, कोई फीस नहीं देनी है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और भी नई वैकेंसी आती हैं आप लोगों तक पहुंचाई जाएगी। Thank you.